Hello friends, welcome to our channel Bang On Theory. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Microsoft, नैसकॉम और गिटहब की तरफ से एक थ्री डे का ट्रेनिंग प्रोग्राम निकाला गया है। एआई क्लासरूम सीरीज निकाली गई है, जिसमें आपको एक जेन्युइन सर्टिफिकेशन मिलेगा Microsoft, नैसकॉम और गिटहब की तरफ से, जिसमें एआई, डेटा साइंस और ऑगमेंटेड रियलिटी के बारे में आपको तीन दिन की ट्रेनिंग दी जाएगी, जिसके बाद आपका एक असेसमेंट होगा और उस असेसमेंट में एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे। अगर वो आप क्लियर करते हैं तो आपको एक फ्री सर्टिफिकेशन मिलेगा जो कि बहुत वैल्यूएबल होगा। अगर आप उसे अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स या अपने रिज्यूमे में ऐड करते हैं तो वो काफ़ी वैल्यूएबल, क्योंकि ये एक वैसा सर्टिफिकेशन नहीं है कि आप बस कोर्स को नेक्स्ट नेक्स्ट करके एनरोल करके आप पढ़ लिया और आपने उसका सर्टिफिकेशन मिल गया। इसमें आपको एक असेसमेंट भी देना होगा और इस आ, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं डिटेल में। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि आ, आपको अगर ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो चाहिए तो आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहा है। और मैं काफ़ी वीडियो पहले ही लेके आ चुका हूँ रिज्यूमे के ऊपर और jobs के ऊपर, इंट्रोडक्शन के ऊपर, और आपको जो भी वीडियो चाहिए आप उसके बारे में कमेंट सेक्शन में बताएं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको लिंक तो मिल जाएगी इसके डिस्क्रिप्शन में, लेकिन कुछ बातें हैं इंपॉर्टेंट जो मुझे आपको बतानी है इसके बारे में। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि इसकी जो सीट्स हैं वो लिमिटेड हैं, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में आपको पहले बताना ज़रूरी है जब भी आप रजिस्टर कीजिएगा। पहली बात तो ये है, ये किसी पर्टिकुलर डोमेन के लिए नहीं है। जो भी स्टूडेंट्स हैं वो किसी भी इंडिया में किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हों, कोई भी ग्रेजुएशन कर रहे हों, वो अगर चाहते हैं कि उसे अपने A I, data science, augmented reality जैसी टेक्नोलॉजीज़ में नॉलेज लेनी है और सर्टिफिकेशन करना है तो वो इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। अब ये बेसिकली तीन दिन का है, आ, वैसे तो ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी सिक्स सितंबर के बीच का है, लेकिन तीन दिन का है। आप स्लॉट अपने हिसाब से बुक कर सकते हैं, आपको स्लॉट बुक करने पड़ेंगे। जैसे कि जब आप यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे तो इन्होंने तीन मॉड्यूल्स बना रखे हैं। पहला मॉड्यूल जो है वो data science basic and introduction का है, ठीक है। दूसरा जो है बिल्डिंग मशीन लर्निंग मॉडल्स के ऊपर है और ऑन एज्योर, और नेक्स्ट जो है intelligent solution using cognitive services. तो आपको इसमें स्लॉट्स बुक करने हैं। तो थ्री डे का प्रो, प्रोग्राम है वैसे, आ, आप चाहें तो ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड और ट्वेंटी थर्ड के लिए कर सकते हैं, या फिर ट्वेंटी फोर्थ, ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स के लिए कर सकते हैं। तो इस तरीके से उन्होंने स्लॉट बना रखे हैं। अब मेनली बात क्या है कि काफ़ी सारे स्लॉट्स पहले ही बुक हो चुके हैं। तो जैसे कि अगर मैं इस पर क्लिक कर, क्लिक करता हूँ तो देखिए स्लॉट पूरा फुली बुक हो चुका है, लेकिन अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इसमें अभी स्पेस है। तो आपको बस इस पर क्लिक करके यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्म फिल करना है, ये फॉर्म फिल कर देंगे। बस ये ज़रूर आप देख लीजिएगा कि आपके मेल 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 पे जो भी आप मेल यहाँ मेंशन करेंगे ईमेल आईडी, उस पे कंफर्मेशन मेल आता है कि नहीं है कि आपकी सीट बुक हो चुकी है, ठीक है, रिजर्व्ड हो चुकी है। तो ऐसे करके आप इसमें जैसे फाइव से सेवन थर्टी का कर सकते हैं, दो से साढ़े चार वाले तीनों ही स्लॉट इसमें बुक हो चुके हैं, तो आप twenty four, twenty five, twenty six के लिए भी कर सकते हैं। ये स्लॉट अभी खाली है, तो इन स्लॉट में आप जाके, अब जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है ये तो आप रजिस्ट्रेशन कर देंगे, वो मैं आपको बता दूं करके।
इस प्रोग्राम में मेनली जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, जैसे कि आप टीचर्स देखें, सेशन स्पीकर्स देखें तो सारे के सारे लीडिंग जो काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज़ में और काफ़ी जो बड़े इमर्जिंग लीडर्स हैं वो इसके सेशन स्पीकर्स हैं जो कि आपको बताएंगे। जैसे कि आप देखें ये सी टी ओ हैं Microsoft इंडिया की, ये सी ई ओ हैं नैसकॉम के, ठीक है, और ये डायरेक्टर हैं Microsoft टेक्नोलॉजी सेंटर्स के। ऐसे काफ़ी सारे सेशन स्पीकर्स हैं, तो काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलने वाली है, ठीक है। तो मेन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको ये बताऊं कि जो भी आप इस ट्रेनिंग सेशन में सीखेंगे तो उसको आपको गिटहब पे पुश करना पड़ेगा। जो भी आप चीज़ें सीखेंगे, जो भी आप चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी, तो बेसिकली सबसे पहले आपको ये एआई क्लासरूम सीरीज़ अटेंड करनी है, ठीक है, वो आप टाइम स्लॉट से बुक करके अटेंड कर लेंगे। उसके बाद आपका एक ऑनलाइन असेसमेंट होगा जो कि 28 सितंबर से अक्टूबर, मिड ऑफ अक्टूबर तक के लिए या लास्ट ऑफ अक्टूबर तक के लिए किसी भी दिन वो असेसमेंट हो सकता है, आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। तो और नेक्स्ट जो है आपकी जो भी आपको सर्टिफिकेशन मिलेगा, जो भी आप स्किल्स अचीव करेंगे तो उसको आपको अपनी सोशल मीडिया पे अपडेट करना है, ठीक है, हैशटैग ऑलवेज लर्निंग से, ठीक है। तो आपको अपनी स्किल्स अपडेट करनी है लिंक्डइन पे और जो अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आप यूज़ करते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ये मैंने आपको बता ही दिया कि 3 मॉड्यूल्स हैं, आप इसके लिए स्लॉट में रजिस्टर करके इसे आप शुरू कर सकते हैं और ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी सिक्स के बीच में ये चलेगा। तो 2.5 आवर्स के ईच का ये जो मॉड्यूल्स हैं और उसके बाद आपके कुछ हैंड, हैंड्स ऑन मतलब जो असेसमेंट्स वगैरह होंगे, कुछ हैंड्स ऑन एक्सपेरिमेंट्स वगैरह भी होंगे जो आपको गिटहब में अपनी रेपोजिटरी में पुश करने हैं, ठीक है। और आपकी नॉलेज चेक की जाएगी ये तीनों ही मॉड्यूल्स में लर्निंग में, ठीक है। और मेनली जो है each modules will be introduced by leading data scientist and AI influencer following by 2 hour of learning session and 30 minutes of question and answer. तो 2 घंटे जो हैं वो लर्निंग के हैं और थर्ड, लास्ट के 30 minutes question and answer session होगा, ठीक है। तो 2 वीक्स ऑफ ऑनलाइन सपोर्ट भी प्रोवाइड कराया जाएगा आपको नो कॉस्ट का, ठीक है। ये पूरी वर्कशॉप सीरीज के लिए और ऑनलाइन एक्सपर्ट्स आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में है, रेजिडेंट ऑफ इंडिया के लिमिटेड सीट्स हैं और attendance is on first come first basis, तो इसे जल्दी से जल्दी। अब मेन चीज़ जो है असेसमेंट एंड सर्टिफिकेशन के बारे में, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि आप ट्वेंटी मिनट्स का ये असेसमेंट होगा जिसमें 30 क्वेश्चन होंगे एमसीक्यू बेस्ड, ठीक है। आपको 3 अटेम्प्ट ही मिलेंगे क्लियर, तो ये कोई ऐसा असेसमेंट नहीं है कि आप इसे जैसे चाहे क्लियर कर लें, इसमें आपको 3 ही अटेम्प्ट मिलेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये 28 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर के बीच में कभी भी हो सकता है, तो आपको बता दिया जाएगा। आपको 80% इसमें स्कोर करना ही करना पड़ेगा आपको ये क्लियर करने के लिए, और आपको सर्टिफिकेशन मिलेगा Microsoft की तरफ से, ठीक है, नैसकॉम और गिटहब की तरफ से, ठीक है। जॉइंट सर्टिफिकेट है तीनों की तरफ से, ठीक है। आप अपना ये सर्टिफिकेट जो है हैशटैग ऑलवेज लर्निंग के साथ सोशल मीडिया पे अपडेट। अब प्री रिक्वेसाइट के बारे में बात करें तो ऐसे कुछ खास वो नहीं है, लेकिन सबसे पहले ये एनवायरनमेंट सेटअप के बारे में देखें तो आपको विजुअल स्टूडियो आपके पास होना चाहिए, तो आप वो पहले से ही डाउनलोड करके रख लें, क्योंकि आपको लाइव प्रैक्टिकल सेशंस भी इसमें बताए जाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए आपको ये चीज़ें, और साथ के साथ कॉन्फ़िगरेशन में बात करें तो आपके सिस्टम में पाइथन 3 होना चाहिए, तो ये चीज़ें आप पहले से कर लीजिएगा। कोई भी आप वीडियो फॉलो कर लीजिए यूट्यूब पे, या अगर आपके सिस्टम में पहले से भी होगा तो और अच्छी बात है, ठीक है। और बात करें एक्सटेंशन सेक्शन की, तो ये रिकमेंड कर रहे हैं कि जुपिटर नोटबुक, ठीक है। तो ये जो कुछ चीज़ें हैं जो आप देख लीजिएगा, ठीक है। Microsoft एज्योर के बारे में है तो ये तो वो आपको खुद ही बताएंगे कि अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो आप कैसे, आ, वैसे आप नया अकाउंट खुद भी बना सकते हैं, फ्री अकाउंट जो होता है, ठीक है, ट्रायल अकाउंट, और वो आपको आ, आ, कोई आईडी भी प्रोवाइड कर देंगे सब्सक्रिप्शन के लिए। तो ये सब चीज़ें आपको उसी टाइम पे बता दी जाएंगी, लेकिन ये जो स्टार्टिंग की चीज़ें हैं विजुअल स्टूडियो और पाइथन 3 वाली, ये कम से कम बेसिक आप कीजिएगा। गिटहब का अकाउंट भी बना लीजिएगा अगर आपका नहीं है तो, उसमें कम से कम साइन इन करके बेसिक चीज़ें अपनी प्रोफाइल तो अपडेट कर ही लीजिएगा, क्योंकि उसमें चीज़ें आप आ, जो भी चीज़ें वो कराएंगे वो आपको उसमें पुश करनी पड़ेंगी, ठीक है। और गिटहब स्टूडेंट डेवलपर पैक भी आपको, ठीक है, ये प्रोवाइड करेंगे। तो इस तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें हैं, तो इसको जल्दी से आप सीट अपनी रिजर्व कर दीजिए, क्योंकि ये सीट कभी भी बुक हो जाएंगी, ठीक है। लगभग 1 मिलियन स्टूडेंट्स को ये ट्रेनिंग सेशन प्रोवाइड करने वाले हैं, तो 1 मिलियन कोई ज़्यादा बड़ी स्ट्रेंथ नहीं है, बहुत जल्दी आधे एक दो स्लॉट्स तो पहले रिजर्व हो चुके हैं, बाकी भी हो जाएंगे। तो इसे जल्दी से रजिस्टर कर दें, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में पूछें। Thank you friends.
So thanks for watching. Please support our channel, join and follow us.